Hello friends, Duaa classes पर आप सभी का स्वागत है। आज हम प्रखर कार्यपुस्तिका गणित कक्षा आठ में कार्यपत्रक नंबर तीन, जो कि पेज नंबर सत्तर पर है, उसको हल करेंगे। कार्यपत्रक नंबर तीन, दक्षता, संख्याओं में आरोही अवरोही तथा सबसे बड़ी छोटी संख्या को समझ सकें। एक नंबर को हल करते हैं। दिए गए प्रश्नों को हल करें। दोस्तों, में कुछ संख्याएँ लिखी हुई है। छः हज़ार चार सौ निन्यानवे, दो हज़ार पाँच सौ छियासठ, एक सौ तिरालीस, पाँच हज़ार तीन सौ, तीन सौ सतहत्तर, छः हज़ार चार सौ दो। इन्हें दोस्तों आरोही क्रम में लिखना है, यानी छोटी संख्या पहले और बड़ी संख्या बाद में हमें लिखनी है। तो दोस्तों हमें लिखते हैं, सबसे छोटी संख्या है एक सौ तिरालीस, इसके बाद तीन सौ सतहत्तर, पच्चीस सौ छियासठ, तिरपन सौ, छः हज़ार चार सौ दो और सबसे बड़ी छः हज़ार चार सौ निन्यानवे। ये हमने यहाँ संख्या लिख दी है। तो दोस्तों सबसे बड़ी संख्या कौन सी है इसमें से? छः हज़ार चार सौ निन्यानवे, तो यहाँ लिख देंगे। और सबसे छोटी संख्या कौन सी है? एक सौ तिरालीस, तो यहाँ लिखेंगे। दोस्तों नेक्स्ट है तेरह सौ नौ, तेरह सौ, छब्बीस सौ चौहत्तर, तीन हज़ार सत्तर, दो हज़ार चौहत्तर, दो सौ अड़तालीस और एक सौ पाँच। दोस्तों इसे अवरोही क्रम में लिखना है, यानी सबसे बड़ी संख्या पहले और छोटी संख्याएं बाद में। तो दोस्तों इसमें हम देखते हैं सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तीन हज़ार सत्तर, फिर इसे छोटी छब्बीस सौ चौहत्तर, दो हज़ार चौहत्तर, तेरह सौ नौ, तेरह सौ, दो सौ अड़तालीस और एक सौ पाँच। तो हमें सबसे बड़ी संख्या लिखनी है तीन हज़ार सत्तर और सबसे छोटी संख्या एक सौ पाँच। दोस्तों अब दो नंबर को हल करते हैं। संख्याओं को बढ़ते और घटते क्रम में लिखें। तो दोस्तों मैं कुछ संख्याएँ दी हुई है, उसे बढ़ते हुए और घटते क्रम में हमें लिखना है, जो कि हमें यहाँ दिया हुआ नहीं है कि कौन सा क्रम है, तो हमें यहाँ पहचान करनी है कि यहाँ सबसे बड़ी संख्या है, फिर ये छोटी संख्या है, यानी इसे अवरोही क्रम में लिखना है। इसे दोस्तों यहाँ दोस्तों छोटी संख्या दे रखी है तो बाद में बड़ी संख्या, यानी इसे आरोही क्रम में लिखना है। दोस्तों यहाँ बारह सौ और उसके बाद चार हज़ार नौ सौ पंद्रह, यानी छोटी से बड़ी आरोही क्रम में हमें लिखना है। और दोस्तों यहाँ अवरोही क्रम में लिखना है, जिसमें हमें सबसे पहले बड़ी संख्या फिर हमें छोटी संख्या, ये हमें पहचान करनी है। तो हम संख्याएं लिखते हैं।
यहाँ नौ हज़ार दो सौ ग्यारह, छः हज़ार पाँच सौ पच्चीस, एक हज़ार दस, एक हज़ार नौ। दोस्तों यहाँ तीन और तीन और तीन छः संख्याएँ तो यहाँ देखते हैं। दोस्तों मैं यहाँ एक हज़ार दस पहले दे रखा था, उसके बाद में एक हज़ार नौ और यहाँ एक सौ एक आएगा। नेक्स्ट हम करते हैं दो सौ पैंतीस, फिर छः सौ पचपन दे रखा है, फिर एक हज़ार चार सौ चौदह, चार हज़ार तीन सौ नब्बे और आठ हज़ार सात सौ नब्बे। उसके बाद हमें दे रखा है नौ हज़ार दो सौ पैंसठ, जो कि सबसे बड़ी संख्या है। यहाँ हमें पहले सबसे छोटी संख्या लिखनी है एक सौ आठ, उसके बाद बारह सौ लिखा हुआ है, इसके बाद लिखेंगे दो हज़ार सोलह, दो हज़ार नौ सौ सोलह, फिर हमें चार हज़ार नौ सौ पंद्रह में दे रखा है, फिर लिखेंगे पाँच हज़ार चार सौ तीस। इसमें दोस्तों में सबसे बड़ी संख्या पहले लिखनी है पाँच हज़ार एक सौ सोलह, फिर तीन हज़ार दो सौ पचपन, फिर एक हज़ार नौ सौ उन्नीस, ग्यारह सौ बाईस, इसके बाद सात सौ और लास्ट में एक सौ इक्यानवे जो कि लिखा हुआ है। दोस्तों अब हम तीन नंबर को हल करते हैं, संख्या छांटें और हल करें। तो दोस्तों मैं यहाँ कुछ संख्याएँ दी हुई है, तो यहाँ हमें बढ़ते क्रम में लिखना है, यानी सबसे पहले छोटी संख्या फिर बड़ी संख्या। यहाँ दोस्तों घटते क्रम में लिखना है, यानी कि सबसे पहले बड़ी संख्या फिर छोटी संख्याएँ। यहाँ दोस्तों बढ़ते क्रम में यानी सबसे पहले छोटी संख्या फिर बड़ी संख्याएं हमें इसमें से देखकर लिखनी है, और यहाँ घटते क्रम में हमें सबसे पहले बड़ी संख्या लिखनी है फिर हमें छोटी संख्या लिखनी है। दोस्तों संख्याएं लिखते हैं हम। दोस्तों मैंने इसमें यहाँ संख्याएं लिख दी है, जिससे पहले मैं तीन सौ सतहत्तर, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार दो सौ पचास, चार हज़ार तीन सौ बाईस के बाद चार हज़ार पाँच सौ चौंतीस, आठ हज़ार सात सौ सतहत्तर। नेक्स्ट में दोस्तों सात हज़ार चार सौ छिहत्तर, तीन हज़ार चार, तीन हज़ार, दो हज़ार उनतीस, एक हज़ार एक सौ ग्यारह और एक हज़ार दस, ये घटते क्रम में है। और हम यहाँ लिखते हैं बढ़ते क्रम में लिखते हैं दो हज़ार तीन सौ चौरानवे, तीन हज़ार पाँच सौ चालीस, तीन हज़ार सात सौ सत्तर, चार हज़ार पाँच सौ पाँच, पाँच हज़ार पचास और छः हज़ार पाँच सौ। नेक्स्ट घटते क्रम में आठ हज़ार नौ सौ छिहत्तर, सात हज़ार सात सौ सतहत्तर, चार हज़ार उनचास, तीन हज़ार चार सौ अठानवे, दो हज़ार दो सौ बाईस और एक हज़ार छः। दोस्तों, आज हमने कार्यपत्रक नंबर तीन, जो कि पेज नंबर सत्तर पर था, उसको हल किया है। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कार्यपत्रक के साथ। धन्यवाद।